दोस्तों, इस वीडियो में हम पांच जानकारी देंगे जो आपको जीवन में कभी भी काम आ सकता है। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं मेरे भाई तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए इस पांच जानकारी के बारे में हम अभी जान लेते हैं दोस्तों। नंबर एक, औरत का कौन सा अंग बड़े होने पर भाग्यशाली मानी जाती है और शुभ मानी जाती है? नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों सही आंसर है बाल अगर उसका बड़ा है तो वो बहुत ही भाग्यशाली मानी जाती है, घर में माता लक्ष्मी का प्रतीक होती है। इसीलिए कोई भी औरत की अगर बाल लंबा है तो उसको भाग्यशाली मानी जाती है, ये बात भी ख्याल रखें दोस्तों। नंबर दो, शाम के समय में कौन सा काम नहीं करना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमेशा अच्छा जानकारी पाने के लिए। दोस्तों दोस्तों सही आंसर है झाड़ू नहीं लगाना चाहिए शाम के समय में। जिन लोगों के घर में शाम के समय में झाड़ू लगता है, माता लक्ष्मी नाराज हो जाती है और रूठ करके अपने स्वर्ग लोक फिर चली जाती है। इसीलिए आप लोग झाड़ू पोंछा न करें बिल्कुल शाम के समय में। नंबर तीन, मछली खाने से कौन सी बीमारी नहीं होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है लकवा फालिस की बीमारी नहीं होने की संभावना बना रहता है मछली खाने से, इसलिए मछली जरूर खाना चाहिए। हफ्ता में दो बार अगर मछली खाते हैं तो आपको लकवा और फालिस की बीमारी जीवन में कभी नहीं होगी। नंबर चार, दिन में कितना देर सोना चाहिए? अच्छा और स्वस्थ शरीर रखने के लिए ज़्यादा देर सोने से कौन बीमारी होती है? नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों इसका सही आंसर है लगभग दो घंटा तक सोना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं सोना चाहिए। अगर आप कंपनी में काम करते हैं या दूसरी जगह काम करते हैं तो आप ज़्यादा देर सो सकते हैं दोस्तों, इसीलिए दो घंटा से ज़्यादा बिल्कुल ना सोएं दिन में। नंबर पाँच, करेला खाने से क्या फ़ायदा मिलती है शरीर में? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त मेरे भाई तुरंत और जल्दी कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों। दोस्तों सही आंसर है लीवर और आंतें खराब नहीं होता है और शुगर नहीं पकड़ता है करेला का सब्जी खाने से, क्योंकि कड़ुआ होता है। दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा कि अच्छा जानकारी हमेशा मिलती रहे आपके पास तक दोस्तों।